मटन बिरयानी, मटन कोरमा या मटन करी, ये सब तो हर वक्त खाया जाता है, लेकिन आज सोचा थोड़ा सा mutton keema ही बनाया जाए। बिरयानी से लेके कड़ी तक आलू होना तो बहुत ज़रूरी है मेरे लिए, इसलिए आज कीमा बनाने में भी आलू मैंने ऐड कर लिया। क्योंकि मटन में ऐसी बहुत फैट होता है तो इसके वजह से मैंने ऑयल थोड़ा कम ही यूज़ किया था और उसी के साथ मसाला भी मैंने काफ़ी कम लिया था। क्योंकि ये ऑलरेडी छोटे छोटे पीस में कटा हुआ है तो इसलिए आज मैंने इसे प्रेशर कुकर में नहीं दिया, कढ़ाई पे ही इसे बना लिया। सब मसाला ऐड करने के बाद इसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया था, जिसका वीडियो मैं उठाना ही भूल गई। कीमा को अच्छे से भून लेने के बाद उसमें आलू ऐड करने के बाद और भी थोड़ी देर चला लेना है, जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। बस उतारते वक्त हरी मिर्ची और धनिया का पत्ता देके आप उसको उतार सकते हैं। बस रेडी था मेरा mutton keema और उसके साथ रोटी। मुझे तो इतना भूख लग गया था कि मैंने खाना ही शुरू कर दिया। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।